जी नमस्कार, आप सभी को एक और नई लाइव ट्रेडिंग के video में आप सभी को मैं स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पे। और आज की मार्केट के बारे में थोड़ा पहले हम लोग बात कर लेते हैं, उसके बाद मैं अपनी पोजीशन दिखाऊंगा कि आज मेरी मार्केट का व्यूज़ क्या है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि कल प्रीवियस डे मार्केट एक यहाँ से one way rally down side की करने के बाद, यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद फिर एक up down up price action बनाते हुए फिर मार्केट कहीं ना कहीं एक रेंज में चला गया। और एंड ऑफ the day जब सेकेंड हाफ के बाद मार्केट यहाँ पे आप देखेंगे तो एक डब्लू पैटर्न्स क्रिएट करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन सेकेंड बॉटम बनाने के बाद ही मार्केट ने यहाँ पे क्लोजिंग दे दिया। और क्लोजिंग देने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे कि आज मार्केट ओपन हुआ और ओपन होने के बाद जो कल बचा हुआ पेंडिंग था उस पेंडिंग को क्या किया कि मार्केट ने फिल किया। और फिल करने के बाद फिर अगेन यहाँ से देखेंगे तो मार्केट एक डब्लू पैटर्न से बनाने के बाद और अपनी नेकलाइन को जैसे ही ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद एक अपसाइड की रैली कंटिन्यू कर रहा है। और प्रीवियस डे जहाँ पे एक शार्प सेलिंग आया था वहाँ पे एक कैंडल होल्ड करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे कि एक इसको भी ब्रेक कर करके इसके ऊपर प्राइस सस्टेन कर रहा था। जो पहले रेसिस्टेंस था यहाँ पे रेसिस्ट रिजेक्शन मिला, अब कहीं ना कहीं ये सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। यहाँ पे बैंक निफ्टी को अगर आप देखेंगे तो ये एरिया पे अब ये सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। ये अपने वाला हाई वाला लेवल को अगर इसको बैंक निफ्टी निकालता है तो फिर एक अपसाइड की रैली आज आपको देखने के लिए मिल सकती है। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे क्या क्या हूँ कि एक्सपायरी के दिन को मैं दोनों दो strike price in the money को यहाँ पे मैंने शॉर्ट कर दिया है। यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं तो दो स्ट्राइक प्राइस जो है दोनों को मैंने शॉर्ट कर दिया है। एक तैंतालीस हज़ार दो सौ की सी को मैंने शॉर्ट किया है एक सौ पंचानवे पे, जिसमें अभी आप देखेंगे कि कॉस्ट कुछ ट्रेड कर रहा है। और एक तैंतालीस हज़ार पाँच सौ को पी को मैंने शॉर्ट किया है इन द मनी एक सौ नवासी यानी कि एक सौ नब्बे पे, अभी एक सौ चौहत्तर पे चल रहा है, जो कि यहाँ पे आप देखेंगे कि चार सौ रुपया के अप्रोक्स प्रॉफिट यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा होगा। और मैंने एक मॉर्निंग में स्कैल्पिंग ऑप्शन बैंक का ट्रेड लिया था जिसमें एक सौ तिरासी रुपया का लॉस हुआ था, दो क्वांटिटी बाई किया था, दो चार रुपया का स्टॉप लॉस के साथ मैंने इसको ट्रेड कर रहा था। मैं टेस्ट करता हूँ एवरी डे एक नई strategy, उसमें मुझे फिर लॉस हो गया तो मैंने छोड़ दिया और फिर दोनों इन द मनी घुस कर कर करके मैंने स्ट्राइक प्राइस को सेल किया है। अगर आप देखेंगे तो तैंतालीस हज़ार तीन सौ सतासी के पास इंडेक्स का प्राइस ट्रेड करता हुआ आपको दिखाई दे रहा होगा। और मैंने यहाँ पे तैंतालीस हज़ार दो सौ का प्राइस कॉल को सॉल्व किया है और यहाँ पे तैंतालीस हज़ार पाँच सौ की कॉल को मैंने शॉर्ट किया है। तो दोनों इन द मनी है। अभी देखते हैं क्या होता है। हालांकि ये जो लॉस था लॉस रिकवर करके अभी कॉस्ट टू कॉस्ट ही हम लोग यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं। देखते हैं इसमें क्या होता है। अगर कोई शार्प अप साइड मोमेंटम होगा तो हम लोग एक ट्रेड को एग्जिट करेंगे।
कौन से करेंगे? मोमेंटम है, अगर अपसाइड की अगर रैली कंटिन्यू करता है तो हमने जो यहाँ पे कॉल वाले पोजीशन को सेल करके रखा है तैंतालीस हज़ार दो सौ को, इससे हम एग्जिट हो जाएंगे और यहाँ पे तैंतालीस हज़ार सात सौ कॉल को होल्ड रखेंगे, जो हेजिंग के लिए हमने इसको यूज किया है। ये सेलिंग वाला पोजीशन से एग्जिट हो जाएंगे, बाकी इन लोगों को होल्ड करके रखेंगे। और आज मार्केट में चांसेस है कि एक अपसाइड की मोमेंटम आ सके, देखते हैं क्या होता है। जो भी होगा मैं आप लोगों को अप टू डेट करता रहूँगा ताकि आप कुछ एक लर्निंग कंटेंट सीखते रहें। और आपसे नर्म निवेदन है सर कि कृपया कर कर करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर video के माध्यम से पहली बार चैनल पे विजिट किए हैं तो। और video देखने के बाद अच्छा लगता है तो video को लाइक कमेंट भी कर सकते हैं। धन्यवाद, फिर मैं आपको अप टू डेट करता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे गाइस की जो मेरी प्रॉफिट है धीरे धीरे कहीं ना कहीं इनरोलमेंट प्रॉफिट इंक्रीज हो रही है और यहाँ पे थ्री हंड्रेड्स का आपको फाइनल प्रॉफिट दिखा रहा होगा। हालांकि ये प्रॉफिट भी कहीं ना कहीं माइनस कर करके ये थ्री हंड्रेड दिखा रहा है। तो अप्रोक्स हम लोग यहाँ पे फाइव हंड्रेड के अप्रोक्स प्रॉफिट में इनरोल हो चुके हैं फाइनल प्रॉफिट, लेकिन लॉस को रिड्यूस करके यहाँ पे थ्री हंड्रेड के अप्रोक्स प्रॉफिट दिखा रहा है। और वेट करते हैं यहाँ पे अभी अभी और अभी बारह बजा है कि सेकेंड हाफ में एक अपसाइड के मोमेंटम होने की संभावना है। और यहाँ पे आप देखेंगे मार्केट कि यहाँ से एक सपोर्ट लेने के बाद जो प्रीवियस टाइम पे यहाँ पे मार्केट रेसिस्टेंस लिया था उसी पे सपोर्ट लेने के बाद एक अपसाइड की रैली किया, रैली करने के बाद फिर यहाँ पे होल्ड कर रहा है। तो एक यहाँ पे आप देखेंगे तो प्राइस एक्शन बनाते हुए मार्केट अपसाइड के मोमेंटम कंटिन्यू कर रहा है। मैं आपको यहाँ पे बेहतर तरीके से और चीज़ों को दिखाऊं तो आपको एक अच्छा अंडरस्टैंडिंग होगा। हाँ, यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ से मार्केट एक वन वे रैली करता है। रैली करने के बाद यहाँ पे इसको रेसिस्टेंस को ब्रेक कर कर करके फिर अगेन यहाँ पे एक डाउन पैटर्न्स बनाता है, जो कि यहाँ पे रेसिस्टेंस को सपोर्ट लेता है और यहाँ से एक फ्लैग पैटर्न्स भी क्रिएट करता है। और जैसे ही फ्लैग पैटर्न्स को क्रिएट किया फिर एक अपसाइड की रैली कंटिन्यू किया, फिर एक लो बनाया, यानी कि हायर हाई और लोअर लो। ये पिछला लो जो है इस लो को ब्रेक नहीं कर रहा है, फिर यहाँ से सपोर्ट लेकर के एक अपसाइड की रैली कंटिन्यू कर रहा है। फिर अगेन अगर ये वाला हाई को ब्रेक करता है तो फिर एक हायर हाई कंटिन्यू कर करके प्राइस अपसाइड की मोमेंटम कंटिन्यू करेगा। और आज चांसेस है रिजल्ट की डिक्लेरेशन है, तो मे बी अगर गवर्नमेंट के फेवर में रिजल्ट आता है तो ये मार्केट एक अपसाइड की मोमेंटम ज़रूर करेगी। उसी के लिए हम लोग यहाँ पे होल्ड कर रहे हैं, देखते हैं जो होगा मैं आप लोगों को अप टू डेट करते रहूँगा।
आज का मेरा लॉस है वो लॉस 1056 रुपीज़ का लॉस है। और हालांकि एंड ऑफ द डे हम लोग टर्मिनल लॉस में क्लोज कर दिए, क्योंकि देखिए मार्केट एक रेंज में गया लेकिन उतना प्रीमियम नहीं टूटा जितना एक्सपेक्ट मैं कर रहा था। और यहाँ पे देखेंगे तो इस कैंडल ने मेरा स्टॉप लॉस सेट किया, इसका मैं तिरानवे रुपये का हाई लगा के रखा था और ये 99 का हाई मार कर कर करके फर्स्ट में ये आ, ये जो पुट था आ, आपका कॉल था बयालीस तैंतालीस हज़ार दो सौ का, उसका मैं स्टॉप लॉस लगा दिया था तीन सौ तिरानवे रुपया, क्योंकि हाई मार के आया था। और लास्ट में फिर इस कैंडल ने ले जाकर कर उसका स्टॉप लॉस सेट किया। अब मार्केट इसी में यहाँ पे क्लोजिंग दे देगा। इट मीन्स आज मार्केट में एक अपसाइड का मोमेंटम रहा, लेकिन ऑप्शंस में उतना कोई ज़्यादा प्रॉफिट नहीं देखने के लिए मिला। आप देखेंगे कि तैंतालीस हज़ार पाँच सौ की पुट में मैंने पैंतालीस सौ रुपये का प्रॉफिट बुक किया और इसमें उनचास सौ रुपये का मैंने लॉस बुक किया। और बाकी सारे चीज़ों को मिला कर करके देखेंगे तो ओवरऑल हम लोग का जो ट्रेडिंग सेशन है दस सौ छप्पन रुपया लॉस पे है और इस पे दो सौ या तीन सौ का ब्रोकरेज जाएगा, सब सारा चीज़ मिला कर करके। तो आज का तेरह साढ़े तेरह सौ रुपये का लॉस हुआ है, बट इट्स ओके. फिर कल ट्रेड करेंगे क्योंकि लॉस हम लोग का डिसाइडेड रहता है। लॉस मेरा डिसाइडेड है कि वन थाउजेंड ही देना है। मार्केट में प्रॉफिट तेरह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ बुक करने की हमेशा मैं कोशिश करता हूँ। लॉस हमेशा डिसाइड रखिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट डे। धन्यवाद।